कानपूर में लगातार हो रही बारिश के कारण लोगों का सड़क पर चलना दूभर हो गया वहीं दूसी तरफ सहर की सड़के लोगों के लिए समस्या बनी हुई है महराजपूर विदानसबा चेत्र के वाड नमबर 21 योगिन बिहार खाड़ेपूर की सड़के देखकर ऐसा लगता ही नहीं कि आप किशी सहर में है वहां की चेत्रे जनता कई बार मंत्री विदायक शतीस महाना को सड़क की समस्या के लिए अवगत कराया गया लेकिन विदायक वाचेत्री पाशत्वारा जनता को आस्वाशन के सिवा कुछ नहीं मिला लगातार हो रही बारिश के चलते सड़क पर मिट्टी और कीचर फैला हुआ है जिससे लोगों को निकलने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है सड़कों पर गड़ी हो गई हैं जिसमें बारिश के कारण पानी भी भर गया वहीं जब रागीरों से बात की गई तो उनका कहना है कि बारिश के कारण सड़कों पर बड़े बड़े गड़ी हो गई सड़के खस्ता हाल हो गई हैं अगर ऐसी ही बारिश होती रही सड़के हासों का करण बच जाएंगी कानपूर से समवाद्दाता अमिठाकूर की रिपोर्ट वाद्दाकी बारिश हो जाने करण मोटर ताइक बच्छो के नहीं है जो है कोई अः जाएंकि द निकęलने 2ट府 काल श्कूली आका सम्च्छा यह लोग सिर्व जो है पैटने कि हाँ ठीक क्या समस्या है मातर जी आप सिछेते हैं भाइया हमें का बहुत मुसीबत बहते ही कि एक सड़क नाई नहीं हम चल फिर नाई पाई था दोई जाए हम गए अगीर पर हमाट तोट है तोट गया लस्तर पलस्तर के दवायों को नाई पोड़ जाए पानी चाहता भारा बात है आँ रिजय आपू कहीं अवर दवाई कैसे हुए हमार हम चल नाई पाट भूहत मुसीबत में यह जानला कि हाँ अब जानला कि हमका दवाई करावगी चाहिए बहुत मुसीबत में हाथव तोटबा गोरव तोटबा यह समय और रोट नाई बनवावा तहद गया तो हम कैसे जाई कैसे आई उठवन बैठवन हमार बहुत गाड़ है